My dear friends, आप सभी का अतुल आर्ट एकेडमी पर बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग, जैसा कि सभी लोग जानते हैं, 12 जनवरी और इस दिन भारत भूमि पर भारतीय संस्कृति का, भारतीय सभ्यता का, भारत के मान और सम्मान का डंका बजाया था Swami vivekanand, और उन्हीं का जन्म दिवस हर वर्ष हम लोग बड़े ही धूमधाम श्रद्धा के साथ मनाते हैं। चैनल के माध्यम से उन्हीं का ये चित्र, जो कि वाटर कलर से, जल रंग से छोटे विद्यार्थियों को ध्यान में रखते हुए, जो कक्षा 8, 9, 10 तक के विद्यार्थी हैं, उनके लिए ये चित्र तैयार किया जा रहा है। और जो भी विद्यार्थी इस समय इस वीडियो को देख रहे हैं, वो इस चैनल से जुड़ें यदि वो ड्राइंग सीखना चाहते हैं। तो बात ये चल रही थी कि स्वामी जी, जो कि रामकृष्ण परमहंस के शिष्य थे, और रामकृष्ण परमहंस साकार सगुण परम शक्ति के उपासक थे। रामकृष्ण परमहंस के शिष्य Swami vivekanand बचपन से ही, और इनके बचपन का नाम नरेंद्र था, बचपन से ही प्रखर बुद्धि, कुश्ती खेल कूद में अव्वल रहने वाले Swami vivekanand पढ़ने में भी बड़े ही मेधावी थे। लेकिन जब बड़े हुए तो सांसारिक मोह माया की बजाय उन्हें आध्यात्म की ओर उनकी रुचि बढ़ने लगी, और साथ ही भारत जो जहाँ कई प्रकार की सामाजिक बुराइयाँ, इंसान का इंसान के साथ ही अमानवीय व्यवहार, ये सब बातें उनको हमेशा कचोटती थी।
और वो मानते थे कि एक राष्ट्र, एक देश तभी महान बन सकता जहाँ कम से कम इंसान का इंसान से भाईचारा हो। जो दबे कुचले हैं, जो संसाधनों के अभाव में आगे बढ़ नहीं पाए या अन्य कोई भी कारण रहा, तो उनका आर्थिक, सामाजिक, मानसिक शोषण ये ठीक नहीं। और वो यहाँ तक मानते थे कि दरिद्र नारायण, यानी कि दरिद्र की पूजा करना, यानी कि उसकी सेवा करना नारायण की सेवा हो जाती है। वो कर्मकांड या जो सदा से चल रहा आ रहा उन सिद्धांतों की बजाय यथार्थ में अधिक यकीन रखते थे। समय और परिस्थितियों के अनुसार जो ठीक हो उसी का पालन किया जाए। वो कमजोरी, निर्बलता को सबसे बड़ा अधर्म और पाप समझते थे और उनका मानना था कि हम कुछ भी अच्छा या महान तभी कर सकते हैं जब हम शारीरिक रूप से स्वस्थ हों। वो सिर्फ मन ही नहीं, तन की भी स्वस्थ होने पर जोर देते थे। उन्होंने यहाँ तक कहा कि एक गीता पाठ करने वाला, पढ़ने वाला हो सकता है कि स्वर्ग से वंचित रह जाए, लेकिन एक फुटबॉल का अच्छा खिलाड़ी, उसकी अधिक संभावनाएँ होती हैं। तो साथियों, उनके विचारों पर हम अपने को स्थापित करने की कोशिश करें, उनका अनुसरण करें, खुद को और इस देश को बड़ा महान बना।